हाँ, नमस्कार बच्चों, परीक्षाओं के और करीब हम जा रहे हैं। आज 2 मार्च और 22, ठीक 20 दिन बाद में 22 मार्च को आप लोगों के हाथ में इसी तरह का प्रश्न पत्र होगा। बस फर्क इतना है कि जहां 2018 का जो हम पिछले साल वाला प्रश्न पत्र हल करवा रहे हैं, उस दिन आपके हाथ में 2019 का होगा। ठीक है ना बच्चों? और प्रश्न इसी तरह से जैसे इस प्रश्न पत्र में है, 1 से 10 प्रत्येक एक अंक, जहां तक 11 से 15 तक के प्रश्न हैं प्रत्येक 2 अंक, ये सभी को मालूम होंगे आप लोगों को। और इसी तरह से 16 से 25 तक प्रत्येक 3 अंक। ठीक है ना बच्चों? तो यहां तक तो हुए ये, और फिर 26 से जो 30 तक के जो भारी भारी नंबर के सवाल हैं 6-6 अंक के, वो यहां पाए जाएंगे। तो इन पे आपको हम कई बार कह चुके, इन पे फोकस कीजिए, इनका कोई सवाल गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें से एक सवाल गलत हुआ इसका मतलब इसके 6 सवाल के बराबर है। ध्यान रखना, जैसे क्रिकेट मैच में होते हैं ना, एक एक रन 6 बार ले और एक ही बॉल में 6 रन ले, उस तरह की बात है। तो आज हम ये स्टार्ट कर रहे हैं 2018 का प्रश्न पत्र, और एक दिन और मिलेगा हमारे को 5 मार्च। ठीक है, उस दिन बचे हुए हम प्रश्न उस दिन करवा देंगे। तो आप और हम मिलके आज जितने मैक्सिमम सवाल कर सकते हैं, आइए समझें। पहले सवाल से स्टार्ट कर रहे हैं। पहला सवाल सूत्र एकाधिकेन पूर्वेण का प्रयोग करते हुए इकतीस सही एक बटे छह गुणा इकतीस सही पांच, पांच बटे छह का मान ज्ञात कीजिए। अब ये 1.1 जो एक्सरसाइज है ना वैदिक गणित, उसका पांचवां सवाल है बच्चों, उसमें उत्तर गलत छपे हुए हैं। तो आप समझिए किस तरह से करना था। और एक एक नंबर वाले सवालों में जरूरत से ज्यादा आप लोगों को नहीं लिखना होता है, ठीक है ना। अननेसेसरी आप में से कई ज्यादा लिख जाते हैं, वो भी नहीं करना है। पहला सवाल इकतीस सही एक बटे छह गुणा इकतीस सही पांच बटे छह का मान हमें ज्ञात करना है, और सूत्र हमें कहा गया है एकाधिकेन पूर्वेण का प्रयोग कीजिए। एकाधिकेन पूर्वेण, अच्छा ये कब लगता है ये हम आपको बता दें। ऐसे सवाल जब ये 31 और 31 समान है और एक बटे छह और पांच बटे छह का योग 1 है, ठीक है। तो यहां पे हम क्या करते हैं, 31 को हम गुणा करेंगे 32 से, और दूसरे पार्ट में हम क्या करते हैं, एक बटे छह को गुणा करते हैं पांच बटे छह से, तो इधर इकतीस गुणा बत्तीस नाइन नाइन टू, और इधर पांच एकम पांच और बटे में हो गया छत्तीस, उत्तर, बात खत्म। ठीक है ना। यहां आंसर शीट में केवल छह छपा हुआ है, तीन नहीं छपा हुआ, तो आप देख लेना, परेशान नहीं होना। ये सवाल नंबर एक, एक नंबर देके जाएगा आप लोगों को। इसी तरह से सवाल नंबर दो हल कीजिए, केवल लिखा है हल कीजिए। वास्तव में ये एक पॉइंट चार से लिया गया है वैदिक गणित में, और कहा नहीं गया है यहां पे किस विधि से करना है, तो है ये वैदिक विधि वाला सवाल। अब आप अगर आजाद पंछी की तरह से करेंगे तो ये बड़ा सवाल हो जाएगा, वैदिक गणित से ये सहज भाव से हो जाएगा, एक नंबर का है, समझिए। तो एक पॉइंट चार में से इस बार भी इसी तरह का एक सवाल आ सकता है। इनमें आपको है ना कुछ ना कुछ गौर करना होगा बच्चों सवालों में। गौर कैसे, ध्यान दीजिए। जैसे अगर मैं इसको और इसको योग करूं ना, यहां पे देखो एक बटे कुछ है प्लस एक बटे कुछ है, एक बटे कुछ है प्लस एक बटे कुछ है, तो एक जैसी स्थिति है। इसमें अगर मैं हरों का योग करूं तो इधर दो एक्स माइनस दस आएंगे, इधर भी दो एक्स माइनस दस आएंगे, तो हरों का योग समान है यहां पे, दोनों पक्षों में हरों का योग समान, क्योंकि अंश और हर, हरों का योग समान, और वो क्या है, दो एक्स माइनस दस, तो दो एक्स माइनस दस बराबर शून्य के लिख देंगे हम, दो एक्स माइनस दस बराबर शून्य। तो इसके बाद में क्या हुआ बच्चों, दो एक्स बराबर दस, तो एक्स बराबर दस बटे दो बराबर पांच, तो एक्स का मान पांच हमें मिल गया बस, और एक नंबर आपको मिल गया। अगर इसमें x की जगह पे पांच लगाएं तो आपको दोनों पक्षों में समान राशियां प्राप्त होगी। उतारिए जल्दी से। जो सवाल नंबर तीन हमसे कहा गया है कि एक सौ छियानवे के अभाज्य गुणनखंडों की घातों का योगफल ज्ञात कीजिए। Write the sum of the powers of prime factors of 196। तो जब हमसे कहा गया है एक सौ छियानवे के अभाज्य गुणनखंडों की घातों का योगफल कीजिए, तो पहले आप अभाज्य गुणनखंड करेंगे। क्या करेंगे? अभाज्य गुणनखंड किसके? 196 के।
सवाल नंबर तीन, ये 196 और इसमें दो का भाग दिया नौ और इधर आठ, दो का भाग गया 49, सात का भाग गया सात बार, सात का भाग गया एक बार। तो 196 को हमने लिखा दो की घात दो गुणा सात की घात दो। हमसे कहा गया है घातों का योग, इसलिए घातों का योग बराबर दो प्लस दो बराबर चार। बस एक एक नंबर कमा रहे हैं हम आसानी से। उतारिए, उतारते चलिए बच्चों। यस, ये सवाल नंबर चार, कॉस 50 डिग्री और कॉस 40 डिग्री का मान हमें ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? कॉस 50 डिग्री, कॉसेक 40 डिग्री। देखिए कैसे करेंगे। सवाल नंबर चार, एक नंबर ये भी देके जाएगा हमें। यस, चौथा सवाल ये रहा आपके सामने, कॉस 50 डिग्री कॉसेक 40 डिग्री। तो कॉस 50 डिग्री, इनमें से किसी एक को ऐसे के ऐसे रहने दीजिए आप। इधर कॉसेक 40 डिग्री को हम किसमें बदल रहे हैं? कॉसेक को नहीं छेड़ा, केवल इसको हमने 90 माइनस पचास लिख दिया। चाहे तो इधर साइड में लिख सकते हैं कि 40 डिग्री बराबर 90 माइनस पचास। अभी हमने केवल डिग्री बदली है। अब यहां पे सूत्र लगा दिया, कॉस 50 डिग्री ऐसे के ऐसे गुणा कॉसेक 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, नहीं बच्चों सेक थीटा होता है, साइन नहीं, कॉसेक और सेक दोनों साथ चलते हैं। तो सेक 50 डिग्री। अब ये आपको मालूम ही है बच्चों, ये एक दूसरे के व्युत्क्रम है, तो चाहे तो बदल के कट कर दीजिए। इसको लिख सकते हैं एक बटे कॉस पचास, बस ये और ये कट गए, बराबर एक उत्तर। और इतना पहुंचते एक नंबर आप लोगों के खरे हैं, निश्चित हैं। उतारिए, चौथे सवाल तक हम देखते देखते पहुंच गए।
याद रखिएगा एक से दस एक एक नंबर आप लोगों को देके जाएंगे। पांचवा सवाल, यदि एक ऊर्ध्वाकार छड़ की लंबाई इसकी छाया की लंबाई का अनुपात एक अन, एक अनुपात अंडररूट तीन हो तो सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए। सवाल नंबर पांच। यस, यहां पे हमने थोड़ी देर के लिए एबीसी मान लिया और ऊर्ध्वाकार छड़ एबी है, 90 डिग्री यहां बन रहा है, इस कोण को हमने थीटा मान लिया। तो छड़ की लंबाई और छाया का अनुपात एक अनुपात तीन है, तो ये एक एक्स माना हमने और ये अंडररूट तीन एक्स मान लिया अनुपात की वजह से। हमसे कहा गया है उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए, थीटा का मान ज्ञात करना है, तो यहां पे टेन थीटा हम लगाएंगे। लंब बटे आधार आप लोग सभी परिचित हैं, लंब की जगह पे ए बी, जहां तक आधार की बात है बीसी, और ए बी का मान एक एक्स बटे अंडररूट तीन एक्स, एक्स से एक्स कट गया, तो टेन थीटा बराबर क्या है बच्चों, एक बटे अंडररूट तीन। और वो कौन से टेन का मान होता है, टेन तीस डिग्री। अरे सारणी से देख लेना ना आप लोग। अतः जो उन्नयन कोण पूछा है हमसे, थीटा पूछा है, वो तीस डिग्री। अतः उन्नयन कोण बराबर तीस डिग्री भी आप लोग लिख सकते हैं। ऐसे ये सवाल नंबर पांच, एक नंबर ये भी दे गया। ध्यान दीजिए छठा सवाल। और बच्चों आप लोग देखेंगे कि बहुत सारे पेजेस हैं इसमें, ठीक है, बारह पेज का ये प्रश्न पत्र है, घबरा मत जाना आप लोग। और इस पर लिखा भी रहता है, इसके ऊपर लिखा रहता है number of questions thirty, number of printed pages eleven. बारहवां जो पेज है ना वो प्रिंटेड नहीं है, ये सब कुछ लिखा रहता है। तो कभी किसी के कोई पेज हो नहीं ना तो बता सकते हैं। कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि सर मेरे तो वो पेपर में प्रश्न ही इतने थे तो मैं कहां से करता। यस, छठा सवाल देखिए, दो दिए गए बिंदुओं से समदूरस्थ बिंदु का बिंदुपथ लिखिए। अब ये बिंदुपथ जो आप लोगों का दसवां चैप्टर है ना, उससे लिया गया है, बिंदुपथ से।
देखो ये सवाल कैसे करेंगे कि दो दिए गए बिंदुओं से समदूरस्थ बिंदुओं का बिंदुपथ लिखिए। अगर आपने देखा होगा ना बुक में तो वहां हमारा क्यूआर कोड बना हुआ है बच्चों, देखना वापस से। समदूरस्थ दो बिंदु है यहां पे, कि ये एक और ये दूसरा बिंदु, इन दोनों बिंदुओं से समदूरस्थ, ये ए बिंदु है और ये बी बिंदु है, दोनों से समदूरस्थ पे मान लीजिए ये कोई बिंदु है यहां पे, इस जगह पे, ठीक है, ये तो एक बिंदु मिला। ऐसे हमने देखा कि यहां पे और जो बिंदु हम देख रहे हैं, ये इस जगह पे स्थित तमाम जो बिंदु हैं वो ए से जितनी दूरी पर है उतने ही बी से है, ठीक है ना। तो इन बिंदुओं को प्रकट करते हुए हम कह क्या सकते हैं, ये तमाम बिंदु किस पर, आप लोगों को दूर बैठे हुए को तो दिख ही नहीं रहा, ये लो मैं दिखा देता हूं आप लोगों को, पर इतने मोटे लगाने नहीं है ये पॉइंट, ये तो आपको दिखाने के लिए लगाए मैंने। यस, हम्म, अब दिख रहा है। तो ये जो dot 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 दिख रहे हैं ना आप लोगों को, ये तमाम बिंदु इस शर्त की पूर्ति कर रहे हैं। अगर ये बिंदु इससे 10 सेमी की दूरी पर है तो बी से भी 10 सेमी की दूरी पे है, अगर इससे 9.3 है तो इधर भी 9.3 है, और इधर 5.4 है तो इधर भी 5.4 है। ये मतलब है प्रत्येक बिंदु ए और बी से समान दूरी पर है। तो ये तो आपको मन में विचार करना है, और अगर चित्र बना दो तो बहुत अच्छी बात है। अब लिखना कैसे है, दो दिए गए बिंदुओं से समदूरस्थ बिंदुओं का बिंदुपथ लिखिए। तो यहां आप लोग, लोगों को लिखना है, क्या लिखना है आप बच्चों को ध्यान दीजिए, उन बिंदुओं का बिंदुपथ दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का लंब समद्विभाजक, ये शब्द जरूरी है, लंब समद्विभाजक होगा।
उन बिंदुओं का बिंदु पथ दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का लंब समद्विभाजक होगा। अगर आपको याद हो तो एक बिंदु पथ वाले दिन मैंने ये समझाए थे सारे पॉइंट्स, पांच छह पॉइंट उस दिन मैंने लिए थे। आप चाहे तो क्यूआर कोड तो दिख ही जाएगा आप लोगों को, हमारे वो यूट्यूब के वीडियो भी देख सकते हैं। तो ये पांचवां और छठा सवाल यहां तक हम पहुंचे। इसके बाद में सातवां, वृत्त के केंद्र से समान दूरी पर स्थित जीवाओं का अनुपात लिखिए। तो उसमें केवल एक मामूली सी बात हम बता देते हैं कि केंद्र से समान दूरी की जो जीवाएं होती है ना, वो समान होती हैं। समान दूरी की जीवाएं समान होती हैं, ये आपको मन में विचार रखना है। और अनुपात एक अनुपात एक लिख देंगे, एक अनुपात एक। बस केवल ये जानकारी चाहिए थी इनको कि आपको पता है या नहीं है कि वो लंबाई में समान होती है। और आठवां सवाल अभी लेंगे हम, उतार रहे हैं तो उतार लीजिए जल्दी से। सवाल नंबर आठ, एक पासे के एक बार फेंकने पर विषम अंक आने की प्रायिकता, वो भी बताएंगे, चिंता मत करो। तो ये छठे सवाल में उन बिंदुओं का बिंदुपथ दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का लंब समद्विभाजक होगा। तो बच्चों जैसा हमने आपसे कहा, क्लास टेंथ के लिए अगली जो क्लास होगी हमारी पांच तारीख को, वो अंतिम क्लास होगी, देखना नहीं भूलिएगा उसको, ठीक है। तो सात तक का सफर अभी हम अंतराल से पहले ले चुके, मिलते हैं एक दो मिनट अंतराल के बाद।
एक बार पुनः स्वागत है ICT की इन LIVE Classes में। लेके सवाल है, हम सवाल नंबर हाजिर है सवाल नंबर आठ लेके। एक पासे के एक बार फेंकने पर, पासा देखा है ना आप लोगों ने, उसको एक बार फेंकने पर विषम अंक आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो पासे में विषम अंक होते कौन से हैं? हाँ हाँ बताइए। एक, तीन, पांच, जिसमें दो का भाग नहीं जाता वो विषम। तो प्रायिकता क्या हुई इसकी, प्रोबेबिलिटी क्या हुई? प्रायिकता हमारे फेवरेबल आउटकम कितने हैं? तीन। और टोटल आप लोग जानते हैं एक से छह तक के अंक उस पर लिखे रहते हैं, तो ये बटे छह कट के आया एक बटे दो, बात खत्म। एक बटे दो प्रायिकता हो गई इसकी। अगला सवाल नंबर नौ, ऐसे सवाल नाइन्थ में भी थे बच्चों। किसी नगर में टैक्सी का किराया पहले किलोमीटर का पांच रुपए और उसके बाद में तीन रुपए है। यदि तय की गई दूरी x है, x किमी और किराया y रुपए है, तो इसे समीकरण के रूप में व्यक्त कर लो। तो तेजी से हम ये सवाल बता देते हैं। पहला किलोमीटर पांच रुपए से, लेकिन फिर किलोमीटर कितने बचे? X माइनस एक, क्योंकि टोटल x किलोमीटर में से एक किलोमीटर तो हम चल लिए। इसको गुणा करेंगे हम पांच रुपए से। ये पांच रुपए नहीं, पांच रुपए तो पहले किलोमीटर का है, तीन रुपए से करेंगे, रुपए तीन, और इससे हमारा जो टोटल रुपए है वो y है। ये रुपए है, ये रुपए है, ये रुपए है। चाहते तो हम यहां पे रुपए लिख भी सकते थे, ठीक है। ये किलोमीटर है, ये किलोमीटर है, ध्यान रखिए। तो पांच एकम पांच, इधर तीन से गुणा किया तो तीन एक्स माइनस तीन बराबर वाई। तो सभी को इधर ले आए हम, तो यहां तीन एक्स वाई इधर आए तो माइनस का वाई, और पांच में से तीन गए ना बच्चों, तो प्लस दो बराबर शून्य। ये बन गया बस समीकरण। इतना करते ही आप लोगों को एक अंक मिल जाता था। Three x minus y plus two equals to zero. उतारिए जल्दी से सवाल नंबर नौ। अब दसवें सवाल में क्या है बच्चों कि एक खंबे के आधार से 20 मीटर दूर स्थित प्लेटफॉर्म के एक बिंदु से खंबे की चोटी पर लगे कैमरे का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, तो खंबे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। किसकी? खंबे की ऊंचाई। देखिए कैसे करेंगे। एक खंबे के आधार से 20 मीटर दूर स्थित प्लेटफॉर्म के एक बिंदु से खंबे की चोटी पर लगे कैमरे का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, तो खंबे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। यह भी अभी जैसा सवाल आया था हमारे पास, उसी तरह का सवाल है। एक समकोण त्रिभुज हम इसमें बनाएंगे, 60 डिग्री उन्नयन कोण हमें दिया गया है, खंबे की ऊंचाई ज्ञात करनी है और आधार से 20 मीटर, तो आधार 20 मीटर हो गया। सवाल नंबर 10 में देखिए सवाल में हमसे कहा गया है आधार से ये ए, बी और सी बनाना समकोण त्रिभुज ही है, 20 मीटर की दूरी पर 20 मीटर की डिस्टेंस और उन्नयन कोण 60 डिग्री है। हमें ज्ञात करना है ऊंचाई किसकी, खंबे की। तो यहां पे हल्का फुल्का आप लिख सकते हो, माना खंबा ए बी है, इसके बिंदु बी से 20 मीटर की दूरी पर स्थित कोई बिंदु सी है जिससे उन्नयन कोण डिग्री उन्नयन कोण 60 डिग्री बन रहा है। अब आप देख रहे हैं लंब और आधार का मामला है, तो टेन थीटा का इस्तेमाल करेंगे। लंब बटे आधार, सूत्र आप लोग सभी परिचित हैं। लंब की जगह पे ए बी, आधार की जगह बी सी, थीटा की जगह 60 डिग्री लगाएंगे, बराबर ए बी का मान एच और आधार बीसी का मान 20। बस फिर क्या था, टेन 60 का मान सारणी से लगाइए, अंडर रूट तीन बराबर एच बटे बीस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई से एच बराबर बीस अंडर रूट तीन मीटर। अतः एंडिंग वैसे करके आइए बच्चों जो पूछा गया है। अतः खंबे की ऊंचाई बराबर एच बराबर नहीं, नो, अतः खंबे की ऊंचाई बराबर बीस अंडर रूट तीन मीटर, यूनिट जरूर लिखिए, ठीक है ना, ये ध्यान रखो। ये था सवाल नंबर कौन सा, 10। तो एक नंबर का तो सफर हमारा खत्म हो गया। अब चालू हो रहे दो दो नंबर वाले। द्वंद्व योग विधि से 6889 का वर्गमूल आपको ज्ञात करना है और दो संख्याओं का गुणनफल 525, उनका मैस है 5 है, तो लय से ज्ञात करना है। और एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल 216 वर्ग मीटर है, घन की भुजा ज्ञात करनी है। एक अर्धगोले की त्रिज्या 7 सेमी है, इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आसान से सवाल है बच्चों।
यस, अब हम आ गए भाग बे, यानी पार्ट बी में आ गए हम, दो दो नंबर वाले। पहले पार्ट ए चल रहा था, यहां पे लिख ही देते हैं इस बार भाग बे, पार्ट बी। इसका ग्यारहवां जो सवाल है उसमें द्वंद्व योग विधि, तो आपको मालूम होगा इसमें eight six eight eight nine pair में से पहला पेयर हमने इधर गिराया और एट और नाइन थोड़ा थोड़ा गैप लिखते हुए लिख दिया एटी नाइन को। अब अड़सठ के नीचे स्क्वायर नंबर कौन सा है? चौसठ। किसका है? आठ का। तो यहां चौसठ हमने संकेत हम हल्का फुल्का ही बता रहे हैं। यस, बचे चार, चार हमने यहां लिखा और आठ का डबल सोलह यहां लिखा। अब हम यहां पे ये अड़तालीस दिख रहा है बच्चों, है ना, इसमें सोलह का भाग दिया जो तीन बार गया। कितनी बार? तीन बार। तो 48 में से 48 बचा शून्य, शून्य यहां लिखा। उत्तर तो 83 आ चुके हमारे, लेकिन अब हम इस तीन का तीन से जो द्वंद्व होता है नौ, वो और घटाएंगे शेषफल ज्ञात करने के लिए, तो वो आया हमारा शून्य, शेषफल शून्य। अतः root six eight eight nine is equal to eighty three, खत्म। तो ऐसे बेहद आसान सवाल है। अगला बारहवां सवाल, दो संख्याओं का गुणनफल 525 है और मैं से पांच है, तो लैसे ज्ञात करना है। तो इसमें एक सूत्र आप लोगों को मालूम होगा कि लैसे गुणा मैसे बराबर और राशियों का गुणनफल। थोड़ा हम स्पीड बढ़ा रहे हैं, नहीं तो सवालों की संख्या भी ज्यादा है। मैसे गुणा लैसे बराबर और राशियों का गुणनफल, राशियों का गुणनफल। बस फिर क्या था, तो मैसे पांच है, लैसे ज्ञात करना है, लैसे ही रहने दीजिए, और राशियों का गुणनफल 525। तो लैसे निकालने के लिए ये जो पांच है ना, ये बटे में गया, five two five divided by five. बच्चों इसमें भाग कितनी बार जाएगा बताओ? हाँ हाँ, भाग कितनी बार गया? कुछ बच्चे यहां पे पांच एकम पांच, पचम पच्चीस, पंद्रह ही कर देते हैं बच्चों। अरे 105 बार जाएगा, ये ध्यान रखना। 105 भाग टूट की जीरो गड़बड़ करवा सकती है, इसलिए ध्यान रखना। 105 इसका उत्तर हो गया। किसका मान? लेसे का। उतार लीजिए। तब तक हम सवाल नंबर 13 के बारे में सोचते हैं। देखिए सवाल नंबर 13 में हमें कहा गया है एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल 216 वर्ग मीटर है, घन की भुजा ज्ञात कीजिए। तो 13वें में घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया गया है, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, और कितना है वो? 216 वर्ग मीटर, यानी मीटर स्क्वायर। घन की भुजा ज्ञात करनी, केवल साइड ज्ञात करनी है। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल 6 भुजा स्क्वायर बराबर 216, तो भुजा स्क्वायर बराबर 216 डिवाइडेड बाई 6, वो आया 36। क्या आया? 36। अब क्या किया हमने? भुजा ज्ञात करने के लिए ये जो स्क्वायर है ये इधर जाके वर्गमूल बन गया, और 36 का वर्गमूल आप सभी जानते हैं 6। यूनिट यहां मीटर चल रही है तो ये मीटर, अतः घन की प्रत्येक भुजा 6 मीटर होगी। कितना? 6 मीटर। सवाल नंबर 14 में एक अर्धगोले की त्रिज्या 7 सेमी है, इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, और वो कितना होता है बच्चों? 3 पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? 3 पाई आर स्क्वायर. सिंपल है। सवाल नंबर 14 में आर बराबर 7 सेमी, तो अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल वो होता है 3 पाई आर स्क्वायर. तो 3 into twenty two upon seven into seven into seven, एक सात से सात कट गया, और इधर सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, ये 28 और इधर 28, 8 का 8 0 और इधर कितना 3 बच्चों, यहां पे 3 आएगा ना, 3 पाई आर स्क्वायर, थोड़ा सा संभल के, ठीक है। तो यहां पे सात इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, फोर सिक्स टू, क्या बोला 462, और यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर या वर्ग सेमी लिख सकते हैं आप लोग। ये कहां तक पहुंचे हम, 14 तक। उतारिए जल्दी से 14 तक का ये सवाल। और अगला ये जो सीसीटीवी कैमरा वाला है ना बच्चों, इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना, ये वो सड़क सुरक्षा वाला है प्रश्न, सड़क सुरक्षा, तो थोड़ा सा आपको संभल के करना होगा सड़क सुरक्षा वाला सवाल है ना बच्चों। 24 मीटर ऊंचे पोल का यातायात नियंत्रण से सीसीटीवी कैमरा लगाया गया है ताकि यह पोल के शीर्ष 25 मीटर दूर दृष्टि रेखा के आगे भी यातायात देख सकता है। पोल के चारों ओर अदर्शनीय वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। Find the area of the green patch around the pole. समझिए कैसे करेंगे। यस, इसमें भी पाइथागोरस प्रमेय, वही बोधायन प्रमेय अगले वाले सवाल में भी लगेगी। तो आप देख रहे हो पाइथागोरस थ्योरम जो है ना, बोधायन प्रमेय, वो कई जगह पे उपयोग में आती है बच्चों। यस, सवाल नंबर 15 में ये इधर, ये इधर और ये इधर रफ डायग्राम बना रहे हैं हम बिना लंबाई चौड़ाई लिखे। तो यहां पे हमारे को 24 मीटर यहां दिया हुआ है, 24 मीटर, 25 मीटर यहां है। ABC हमने इसको मान लिया, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज है तो BC हमें ज्ञात करना पड़ेगा। AC स्क्वायर बराबर AB square plus BC square. तो AC की जगह 25 का स्क्वायर, AB 24 स्क्वायर और BC स्क्वायर हमें ज्ञात करना है। तो 625 minus 576 is equal to BC square, minus किया 49 आया, तो BC बराबर 49 का वर्गमूल वो हुआ 7 मीटर। अब हमें जो क्षेत्रफल ज्ञात करना है ना बच्चों, वो यहां नीचे जो वृत्ताकार पथ बनेगा उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हमारे को ये जो 7 है वो एक तरह से त्रिज्या, त्रिज्या की जगह यूज लेना है हमारे को, नीचे जो वृत्ताकार बन रहा है उसमें। तो वृत्ताकार भाग का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर, तो बाईस बटे सात गुणा सात गुणा सात, सात से सात कट गया, एक सौ चौवन वर्ग मीटर या मीटर स्क्वायर आप लिख सकते हैं। ये है वो जिसका क्षेत्रफल हमसे पूछा गया है। तो ये हम ए पार्ट और बी पार्ट के पंद्रह तक का सफर हम तय कर चुके हैं बच्चों। अब इसके बचे हुए सवाल आप स्वयं भी निकालना, तभी हम अगली क्लास में कंप्लीट कर पाएंगे बच्चों, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना। अगला विभाजन एल्गोरिथम पद्धति द्वारा बहुपद इसको g x x square plus one minus x से भाग देकर भागफल एवं शेषफल ज्ञात कीजिए। इसी तरह से किसी समांतर श्रेणी का दूसरा व तीसरा पद क्रमशः ये दिया हुआ है, प्रथम बीस पदों का योगफल ज्ञात कीजिए और एक मीनार का सवाल आगे दिया हुआ है। तो जितना आप स्वयं कर सकें उतना बढ़िया रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है ना बच्चों। तो ये ध्यान रखिए, हम तो हमारा कर्तव्य पूरा कर ही रहे हैं, पर आप भी अपना कर्तव्य पूरा कीजिए, ठीक है। तो ए पार्ट के साथ में बी पार्ट का सफर दो हज़ार अठारह का ये जो प्रश्न पत्र पिछले साल हुआ था उसका हम कर चुके हैं। अगली क्लास में कुछ नया लेके हम फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।